नोईडा में एक चलती हुई बस को अचानक आग लगने का समाचार है आग लगने से बस पूरी तरह सड़ गई तस्वीरों में देखा जा सकता है कि आग कितनी भ्यानक थी अचानक आग लगने से यात्रियों में भगदड मच गई बतादे कि ये गढ़ना नोईडा के सेक्ट कर अपनी जान बचाई बताया जा रहा कि आग लगने की सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुंच गई गनीमत रही कि कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ नोईडा में एक चलती हुई बस को अचनक आग लगने का समाचार है आग लगने से बस पूरी तरह सड़ गई तस्वीरों में देखा जा सकता है कि आग कितनी भ्यानक थी अचनक आग लगने से यात्रियों में भगदर मच गई बता दे कि ये गडना नोईडा के सेक्टर 96 के अंडर पास की है, यहां चलती बस को अचानक आग लग गई, आग का पता चलते ही ड्रेवर ने तुरंत बस को सड़के किनारे रोका, यहां यात्रियों ने खिडकियों से कूद कर अपनी जान बचाई, बताया जा रहा कि आग लगने की सूचना मिलते ही, फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुँच गई, गनीमत रही कि कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ, नोईडा में एक चलती हुई बस को अचानक आग लगने का समाचार है, आग लगने से बस पूरी तरह सड़ गई, तस्वीरों में देखा जा सकता है कि आग कितनी भ्यानक थी अचानक आग लगने से यात्रियों में भगदर मच गई, बता दे कि ये घड़ना नोईडा के सेक्टर 96 के अंडर पास की है, यहाँ चलती बस को अचानक आग लग गई, आग का पता चलते ही ड्रेवर ने तुरंत बस को शड़ के किनारे रोका, यहाँ यात्रियों ने अचानी नुकसान नहीं हुआ, नोईडा में एक चलती हुई बस को अचानक आग लगने का समाचार है, आग लगने से बस पूरी तरह सड़ गई, तस्वीरों में देखा जा सकता है कि आग कितनी भ्यानक थी, अचानक आग लगने से यात्रियों में भगदर मच गई, बता यात्रियों ने खिडकियों से कूद कर अपनी जान बचाई, बताया जा रहा कि आग लगने की सूचना मिलते ही, फायर ब्रगेड की केई गाड़ियां मौके पर पहुँच गई, गनीमत रही कि कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ, नोईडा में एक चलती हुई बस को अच गटना नोईडा के सेक्टर 96 के अंडर पास की है, यहां चलती बस को अचानक आग लग गई, आग का पता चलते ही ड्रेवर ने तुरंत बस को शड़के किनारे रोका, यहां यात्रियों ने खिडकियों से कूद कर अपनी जान बचाई, बताया जा रहा कि आग लगने की सू